हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel study zone पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Rajasthan forester and forest guard recruitment 2021 के बारे में। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है कि राजस्थान में सात साल बाद ये फॉरेस्टर और फॉरेस्ट गार्ड की जो है रिक्रूटमेंट निकाली गई थी, पर दोस्तों रिक्रूटमेंट निकले जो है एक डेढ़ महीना से ऊपर हो चुका है और इसकी फॉर्म भी सबमिशन डेट ख़त्म हो चुकी है। पर दोस्तों यहाँ सबसे बड़ा मुद्दा बना हुआ है कि हमारी भर्ती सात साल बाद निकली, हमने इसको लेकर फॉर्म भी भर लिया, पर दोस्तों उस फॉर्म को भरने का क्या फ़ायदा जब हमारी syllabus ही हमारे पास नहीं है कि हमें किस चीज़ के लिए तैयारी करनी है। तो इसको लेकर कैंडिडेट को बहुत ही ज़्यादा चिंतित हैं कि हम फॉरेस्ट गार्ड या फॉरेस्टर की कौन सी syllabus पढ़ें या क्या चीज़ की तैयारी करें और किस चीज़ को पढ़ें। इसको लेकर दोस्तों बहुत बड़ा मुद्दा बन चुका है और इसको लेकर जो है कैंडिडेट अब जो है हाई कोर्ट में भी जा सकते हैं, क्योंकि दोस्तों उन्होंने जो कर्मचारी ये चयन बोर्ड को इसको लेकर विज्ञापन भी सौंपा है, पर उसके उनके ही तरफ से विज्ञापन सौंपने के बाद भी जो है फॉरेस्ट और फॉरेस्ट गार्डर का जो है अभी तक जो है syllabus नहीं जारी किया गया है। तो उसको लेकर क्या अपडेट आ रही है हम उसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन बताने वाले हैं, और क्या फॉरेस्ट गार्ड और फॉरेस्टर की जो है syllabus कब तक जारी हो जाएगी इसको लेकर पूरी इन्फॉर्मेशन आपको स्टेप बाय स्टेप हम बताने वाले हैं। तो चलिए बिना समय गवाए हुए हम आपको पूरी इन्फॉर्मेशन स्टेप बाय स्टेप बताते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों कहना चाहते हैं कि अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल study zone को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। और दोस्तों ऐसे ही हर एक अपडेट पाने के लिए वनपाल और वन रक्षक की हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिएगा। और सो दोस्त और साथ ही दोस्तों हमारे डिस्क्रिप्शन के डब्बे में आपको हमारे टेलीग्राम का जो है ज्वाइन लिंक मिल जाएगा और साथ में हमारे फेसबुक पेज का भी लिंक मिल जाएगा, आप वहां से फॉलो कर सकते हैं। तो जैसा कि दोस्तों यहां पर देख सकते हैं कि ये जो अपडेट आई हुई है ये जी न्यूज़ हिंदी की तरफ से आई है, वनपाल और वन रक्षक भर्ती 2020 है। यहाँ पर आर आर एस बी की ओर से जो निकाली गई भर्ती syllabus का इंतजार। यहाँ पर दोस्तों भर्ती निकाली गई है, अब कैंडिडेट जो है बहुत बेसब्री से कह लीजिए अपनी syllabus का इंतजार कर रहे हैं। यानी कि दोस्तों उन्होंने तो फॉर्म तो भर दिया, पर वो पढ़ें क्या जब उनको पता ही नहीं है कि हमारे किस चीज़ से रिलेटेड इसमें syllabus आने वाला है। तो दोस्तों यह सबसे बड़ा मुद्दा बना हुआ है, तो इसको लेकर यहाँ पर पूरी अपडेट दी हुई है।
क्योंकि राजस्थान जो कर्मचारी बोर्ड की ओर से आवेदन प्रक्रिया पूरी करने के बाद अभी तक जो है भर्ती की syllabus जारी नहीं की है, जिसमें कि चयन प्रदेश सैकड़ों बेरोजगार असमस की स्थिति में है। यानी कि दोस्तों आपकी जो syllabus है वो जारी ना करने के कारण कैंडिडेट बहुत ज़्यादा ही कंफ्यूजन है, क्योंकि दोस्तों भर्ती की प्रक्रिया को पूरा कर दिया गया है। अगर मान लीजिए कल ही एग्ज़ाम डेट अगर दे दिया गया तो कैंडिडेट क्या करेंगे, जब उन्हें ये syllabus ही पता नहीं है तो उस वो इस एग्ज़ाम को फॉरेस्ट गार्ड और फॉरेस्ट FORESTER की वो एग्ज़ाम कैसे क्लियर करेंगे और एग्ज़ाम वो किस बिना पे देंगे, जब जो है राजस्थान स्टाफ सिलेक्शन बोर्ड जब वनपाल और वन रक्षक की जो है syllabus नहीं निकालेगी। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि जयपुर में सात साल पहले तो दोस्तों सात साल के बाद ये भर्ती निकालेगी राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की तरफ से, वनपाल और वन वनपाल और वनरक्षक भर्ती की यहाँ पर दोस्तों। और विज्ञापन निकाली हुई जनवरी में अंतिम सप्ताह तक इसकी फॉर्म के आवेदन शुरू किए गए। लगभग दोस्तों आवेदन होने के बाद एक महीना आने के बाद भी अभी तक जो है इसकी syllabus नहीं जारी की गई है। यहाँ तक कि कैंडिडेट ने इसको लेकर जो है जो कर्मचारी चयन बोर्ड में उन्होंने इस जो अर्जी भी दी कि सर हमारी syllabus जारी किया जाए, नहीं तो सर हम क्या करेंगे, इसको लेकर यहाँ भी बताया गया। यहाँ पर देख सकते हैं करीब ग्यारह हज़ार पदों के लिए भर्ती निकाली गई थी, सैकड़ों बेरोजगार को syllabus का इंतजार है। कर्मचारी चयन बोर्ड की ओर से प्रक्रिया पूरी कर दी गई है, पर अभी तक syllabus जारी नहीं किया गया है। इसको लेकर चल रहे प्रदेश में सैकड़ों बेरोजगार जो है असमस की स्थिति में आ चुके हैं, क्योंकि दोस्तों अब वो उन्हें लगता है कि कोठी में जाने के कोठी जाने पर जो है राजस्थान सिलेक्शन बोर्ड जो है हमारी syllabus जारी करेगी। यहाँ syllabus जारी होने की कार्रवाई को लेकर बेरोजगार बार बार जो है कर्मचारी बोर्ड के विज्ञापन सौंप रहे हैं कि syllabus जारी तब भी नहीं किया जा रहा है। लगभग दोस्तों आपकी जनवरी में जो है फॉर्म फिल होने के बाद कर्मचारी चयन बोर्ड को बार बार जो है विज्ञापन सौंपा जा रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं भर्ती से जुड़ी हुई अभियंता जो है नरेंद्र मीना ने बताया कि सात साल बाद ये भर्ती पहले पहले तो आई और उसके आने के बाद अभी तक इसकी syllabus जारी नहीं की गई है। अगर syllabus जारी करने का क्या नहीं मतलब है, ये कर्मचारी बोर्ड चयन बता भी नहीं रहा है। क्या आपको syllabus में चेंजेस करने हैं या जीके में चेंज करने हैं, वैसा कोई अपडेट या कोई नोटिस ही तो देना चाहिए। पर दोस्तों कर्मचारी चयन बोर्ड को कैंडिडेट्स विज्ञापन दे दे के थक चुके हैं, पर उन्होंने अभी तक कार्यालय से कोई ऐसा नोटिस नहीं जारी किया गया है कि अभी syllabus में कुछ चेंजेस के कारण या अभी नहीं निकाला जाएगा या इस टाइम निकाला जाएगा। तो दोस्तों मानिए, आप ही मानिए कि अगर कल के डेट में एग्ज़ाम पड़ जाए तो वो किस चीज़ की तैयारी करे और किस चीज़ से वो एग्ज़ाम दे। यहाँ पर देख सकते हैं तो बताया गया है कि बोर्ड कर्मचारी ने लगातार चक्कर काटते काटते ऐसा कुछ जल्द से जल्द syllabus जारी करने की सैकड़ों बेरोजगारी को राहत देनी चाहिए। यानी कि दोस्तों जल्द से जल्द जो चयन बोर्ड है उसको जल्द से जल्द syllabus जारी करना चाहिए और जो लाखों कैंडिडेट हैं उनको जो है उनको जो syllabus जारी करना चाहिए कि वो ग्यारह हज़ार पदों के syllabus के लिए वो रिगार्डिंग तैयारी कर चुके हैं। तो दोस्तों यही update आ रही थी जो हमने दे दिया। अगर फिर भी अगर किसी तरह का कोई कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट के माध्यम से हमसे पूछ सकते हैं, आपकी पूरी सहायता हमारे टीम की तरफ से की जाएगी। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।